इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cabaza tablet is used to treat peripheral vascular disease, यानी कि poor circulation to the arms and legs, and intermittent claudication, यानी कि pain on walking or at rest caused by poor circulation to the legs. यह हाथों और टांगों तक रक्त प्रवाह को बढ़ाकर काम करता है। Cabaza tablet ऐसे रोगियों में चलने पर पैरों में होने वाली ऐंठन को काम करता है। यह शराब के कारण हुए लिवर की बीमारी में भी लाभकारी असर करता है। इस दवा को डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ और एक तय समय पर लिया जाना चाहिए। डॉक्टर से परामर्श किए बिना कभी भी अचानक इसका सेवन बंद नहीं करना चाहिए। यह दवा इलाज का एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम और धूम्रपान समाप्ति भी शामिल होना चाहिए। इससे मिचली आना, उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त, सिर दर्द, फ्लशिंग यानी कि चेहरे, कान, गर्दन और शरीर में गर्मी महसूस होना और कमजोरी जैसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। हो सकता है यह दवा कुछ लोगों के लिए उचित न हो। अगर आपको हार्ट, लिवर या किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है तो आपको डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। साथ ही अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप नियमित रूप से सेवन कर रहे हैं। यह दवा आमतौर पर गर्भावस्था या स्तनपान के दौरान नहीं ली जाती है, इसलिए इसे लेने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से परामर्श लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।